के इस लेक्चर में हम देखने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 211 से। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछ रहा है। ये पूछ रहा है a high cleaning enema is ordered. एक हाई क्लीनिंग एनिमा ऑर्डर्ड किया गया है। What is the maximum height at which container of fluid should be held by the nurse when administrating enema. अगर किसी व्यक्ति को एनिमा दे रहे हैं और वो भी हाई क्लींजिंग एनिमा, तो उसको कितने इंचेस और कितने सेंटीमीटर में रखना चाहिए। ठीक है, तो सीधा मैं आपको आंसर बता देता हूँ, पंद्रह इंचेस या फिर थर्टी सेवन सेंटीमीटर इसका आंसर यहाँ पर दिया हुआ है, है ना। तो अगर हाई क्लीनिंग एनिमा अगर आपको देना है तो पंद्रह इंचेस या फिर सैंतीस सेंटीमीटर का इस्तेमाल किया जाएगा height. Next question number 212, बहुत फेमस क्वेश्चन है, question number 212। During administration of enema, एक मरीज को एनिमा दिया जा रहा है, client report having intestinal cramp, और एनिमा जैसे ही व्यक्ति को शुरू किया गया उसको इंटेस्टाइन में क्रैम्प्स, पेट में मरोड़े पड़ने स्टार्ट हो गए। What should the nurse do, अब नर्स को क्या करना चाहिए। सीधा मैं आंसर बता देता हूँ, बहुत फेमस क्वेश्चन है। जब भी एनिमा देते समय इंटेस्टिनल क्रैम्प्स पड़े बच्चे, उसको क्या करना है, आपको कुछ समय के लिए जब तक क्रैम्प सबसाइड ना कर जाए कुछ समय के लिए एनिमा को स्टॉप करना है, और जैसे ही क्रैम्प सबसाइड यानी ठीक हो जाए दोबारा से एनिमा शुरू कर देना है। कुछ समय के लिए रोकना है, जैसे ही ठीक हो जाए वापस से चालू कर देना है। ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, बहुत बारी प्रीवियस एग्जाम्स में भी पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 213, ये क्या कह रहा है, a nurse is evaluating a client response to receiving an intermittent gravity flow percutaneous endoscopic gastrostomy PEG tube feeding. बच्चे पीईजी ट्यूब फीडिंग क्या होता है, मान लीजिए ये कोई व्यक्ति है और ये उसका स्टमक है, ठीक है, डायरेक्टली स्टमक में हम क्या कर देते हैं, एक ट्यूब इंसर्ट कर देते हैं जिसके द्वारा हम पेशेंट को फूड वगैरह फीडिंग वगैरह देते हैं। ठीक है, इमेज में आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए बच्चे, ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये स्टमक है, इस स्टमक में डायरेक्टली आपने फीडिंग ट्यूब डाल दी है, इसको कहते हैं परक्यूटेनियस एंडोस्कोपिक गैस्ट्रोटॉमी। और इस क्वेश्चन में वो हमसे क्या पूछेगा कि इस ट्यूब में फीडिंग ज़्यादा हो रहा है, यानी पेशेंट को जो फीड हम दे रहे हैं वो अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है। इसका एक क्या साइन होता है कि इस जो ट्यूब है ना, इस ट्यूब में जो फॉर्मूला आप दे रहे हो, जो फीडिंग आप दे रहे हो, वो यहाँ तक राइज करेगा, यहाँ तक भर जाएगा, तो समझ जाइए कि उसको अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है। मैं क्वेश्चन आपको समझाता हूँ, आप यहाँ पर देख लीजिए, इस तरीके से ट्यूब डाली जाती है स्टमक में, डायरेक्टली स्टमक में ट्यूब डालना, यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसको पीईजी कहते हैं, परक्यूटेनियस एंडोस्कोपिक गैस्ट्रेक्टोमी। ठीक है, तो पीईजी ट्यूब लगी हुई है। What clinical finding indicate the client is unable to tolerate continuous of the feeding. क्या लक्षण नर्स देखेगी कि वो समझ जाएंगी कि लगातार जो फीडिंग दिया जा रहा है उसको क्लाइंट टॉलरेट नहीं कर पा रहा है। तो याद रखिएगा बच्चे, अगर मान लीजिए ये फीडिंग लगी हुई है स्टमक में, है ना। अगर इस ट्यूब में, इस ट्यूब में जो ट्यूब जिससे फीडिंग दी जा रही है उसमें फॉर्मूला राइज करता है, जो फीडिंग आप दे रहे हो यहाँ तक भरा हुआ नज़र आ रहा है, यानी कि rise of formula in the tube, तो समझ जाइए कि पहले से काफ़ी ज़्यादा फीडिंग अंदर है और फीडिंग नहीं जा रहा है और ऊपर से यहाँ तक भर भी जा रहा है ये ट्यूबिंग, यानी कि जो अंदर भी फीडिंग है वो भी एब्जॉर्ब नहीं हुआ है, पेशेंट उसको टॉलरेट नहीं कर पा रहा है। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, question number 214। Question number 214, a client has NG tube feeding inserted. एक मरीज के एनजी ट्यूब डाली गई है अभी अभी, and the health care provider order the prescribed feeding, और हेल्थ केयर प्रोवाइडर यानी डॉक्टर ने कहा है कि इसको फीड दीजिए, टू बी इंस्टीट्यूटेड इमीडिएटली, अभी के अभी इसको फीड दीजिए। What should the nurse do first? As a nurse आप सबसे पहले क्या करोगे? अगर बच्चे ध्यान रखना, अभी अभी एनजी ट्यूब डाली गई है और उसको फीडिंग देनी है, तो आपको सबसे पहले ये देखना है कि जो ट्यूब डाली गई है वो बिल्कुल करेक्ट डाली गई है या नहीं। इसको देखने के लिए सबसे अच्छा मेथड होता है कि जो एनजी ट्यूब है वो स्टमक में ही है या नहीं। इसको जांचने के लिए सबसे अच्छा होता है कि एक्सरे करके देख लो। एक्सरे में आपको देखेगा एनजी ट्यूब स्टमक में है, जैसे देखिए ये देखिए इसमें आपको क्लियरली दिखा होगा एनजी ट्यूब ये नीचे आ रही है और देखिए कहाँ पर है, स्टमक में है। तो इससे आप ऐसे एक्सरे करा लीजिए तो आप बेफिक्र हो जाएंगे कि एनजी ट्यूब स्टमक में ही है। अदरवाइज बच्चे अगर ये एनजी ट्यूब गलती से लंग्स में चलेगी तो पेशेंट एस्पिरेशन करके उसकी डेथ हो सकती है। इसीलिए हमेशा करेक्ट प्लेसमेंट को देखना नर्स का पहला काम है, स्टमक में है या नहीं, और उसके लिए हम क्या कराते हैं, एक्सरे। तो सीधा सा आंसर होगा, नर्स सबसे पहले क्या करेगी, वो एक एक्सरे करवाएगी ये वेरीफाई करने के लिए कि ट्यूब स्टमक में ही है या नहीं। अगर वो स्टमक में है तो उसके बाद वो फीड देना चालू कर देगी। Next question, question number 215, 3 days after admission to a hospital for a brain attack. एक व्यक्ति को ब्रेन स्टैक अटैक या फिर सीवीए या स्ट्रोक हुआ, उस व्यक्ति को हॉस्पिटल में भर्ती कराया और अब 3 दिन हो चुके हैं। A client has an NG tube inserted, व्यक्ति के एनजी ट्यूब डाली गई है, and receiving continuous tube feeding, और उस व्यक्ति को 3 दिन से लगातार ट्यूब फीडिंग एनजी ट्यूब के द्वारा खाना दिया जा रहा है। What should the nurse do to best evaluate whether the feeding is being absorbed? Nurse ऐसा क्या करेगी, क्या करेगी देखने के लिए जो बेस्ट बताएगा कि उस व्यक्ति का जो फीडिंग है वो एब्जॉर्ब हो रहा है या नहीं। 3 दिन से लगातार उसे एनजी ट्यूब से खाना दे रहे हैं, क्या हमें करना चाहिए ये देखने के लिए कि जो हम खाना दे रहे हैं वो उसमें एब्जॉर्ब भी हो रहा है या नहीं। तो याद रखना, जब भी किसी व्यक्ति के एनजी ट्यूब पड़ी होती है बच्चे, उसमें खाना देने से पहले सबसे पहले आप क्या करो, उसमें एस्पिरेट करो। उसमें क्या करो, एस्पिरेट करो। एस्पिरेट करके देखो कितना वॉल्यूम आ रहा है। अगर जो आप जब ट्यूब को एस्पिरेट करोगे और जो वॉल्यूम वहाँ पर फीडिंग का आ रहा है वो काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, आमतौर पर हम कहते हैं 100 एम एल से ज़्यादा आ रहा है, तो आप क्या करते हो, आप समझ जाते हो कि यानी कि स्टमक में अभी भी काफ़ी सारी फीडिंग पड़ी हुई है, वो ही एब्जॉर्ब नहीं हुई है।
ठीक है, तो हमेशा ये देखने के लिए और एस्पिरेट करके हमें ये भी पता चल जाता है कि हाँ एनजी ट्यूब अभी करंटली स्टमक में ही है, वहाँ से डिस्प्लेस नहीं हुई है। तो दो फायदे होते हैं, एक तो आपको रेसिडुअल वॉल्यूम का पता चल जाता है कि अभी करंटली अगर मैंने एस्पिरेट किया है तो इतना सारा फ्लूइड आ रहा है, यानी कि अभी भी फीड एब्जॉर्ब नहीं हुआ है, और दूसरा इससे हमें प्लेसमेंट का भी पता लग जाता है। तो सही आंसर क्या होगा बच्चे? सही आंसर होगा कि अगर आपको ये देखना है कि फीडिंग एब्जॉर्ब हो रही है या नहीं, आप क्या करो, एक सिरिंज लीजिए, एनजी ट्यूब में कनेक्ट करिए, एस्पिरेट करके देखिए कितना फीड आ रहा है, एस्पिरेट फॉर रेसिडुअल वॉल्यूम। आप देखिए कितना रेसिडुअल वॉल्यूम एस्पिरेशन के दौरान आपको देखने को मिल रहा है। अगर ज़्यादा है, जैसे काफ़ी बार एनक्लेक्स में लिखा रहता है ढाई सौ एम एल से ज़्यादा है तो आप नहीं दीजिए, ठीक है, ऐसी चीज़ें लिखी होती हैं। ये वेरी करता है बुक्स टू बुक्स, पर याद रखिएगा हमेशा एनजी फीड देने से पहले एस्पिरेट करके देखो, दो बातें पता चलेंगी उससे, एक तो रेसिडुअल वॉल्यूम कितना है, दूसरा स्टमक में है या नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Question number 216, a client is having या receiving hypertonic fluid tube feeding. एक व्यक्ति को ट्यूब फीडिंग के दौरान हाइपरटोनिक फ्लूइड दिया जा रहा है जो कि काफ़ी कंसंट्रेटेड है, जिसकी कंसंट्रेशन काफ़ी ज़्यादा है, हाइपरटोनिक। ठीक है, what should the nurse consider to be the main reason this client may experience diarrhoea. अब हमें ये बताइए कि इस पेशेंट को जिसको हाइपरटोनिक फ्लूइड काफ़ी गाढ़ा यानी काफ़ी ज़्यादा कंसंट्रेशन वाला फीड दिया जा रहा है, उस व्यक्ति में डायरिया क्यों हो रहा है? बच्चे मेरी बात सुनो, जैसे ये मान लीजिए इंटेस्टाइन है, आपने उस व्यक्ति को ऐसा कुछ खिलाया जिसमें काफ़ी ज़्यादा कंसंट्रेशन है, बहुत गाढ़ापन है, यानी कि हाइपरटोनिक आपने फीड उस पेशेंट को दिया है, तो अंदर फ्लूइड खींचा चला आता है, क्योंकि इसकी ऑस्मोलैरिटी बढ़ गई ना बच्चे, ऑस्मोलैरिटी बढ़ गई, तो जब इसकी ऑस्मोलैरिटी बढ़ जाएगी तो फ्लूइड इस तरफ खींचा आएगा इंटेस्टाइन के अंदर, और जब इंटेस्टाइन के अंदर बहुत ज़्यादा फ्लूइड हो जाएगा तो वो बाहर आएगा और पेशेंट को हो जाएगा डायरिया। तो याद रखना, किसी भी व्यक्ति को जिसको बहुत ज़्यादा कंसंट्रेटेड यानी हाइपरटोनिक ट्यूब फीडिंग चल रही है, उस मरीज में डायरिया का कारण होता है high osmolarity of the feeding. Feeding की वजह से ऑस्मोलैरिटी बढ़ जाती है इंटेस्टाइन के अंदर, फ्लूइड खिंचा हुआ चला आता है जहाँ ज़्यादा ऑस्मोलैरिटी होती है और जिसकी वजह से उसको डायरिया होता है। समझ में आ गया? नेक्स्ट, अगर इससे बचाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, कभी वो आपसे ये भी पूछ सकता है कि इस डायरिया से बचाना है तो इसको डाइल्यूट करके दो ताकि उसकी ऑस्मोलैरिटी को कम किया जा सके। ठीक है, तो इसको डाइल्यूट करो ताकि इतना ज़्यादा ऑस्मोलैरिटी ना बढ़े और मरीज को डायरिया ना हो। ठीक है, नेक्स्ट पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो सौ सत्रह, two hundred seventeen, a health care provider orders intermittent NG tube feeding. एक व्यक्ति को इंटरमिटेंट एनजी ट्यूब फीडिंग के लिए बोला गया है to supplement client oral nutritional intake. ठीक है, which hazard associated with NG tube feeding will be reduced if nurse administer feeding over thirty to sixty minute. एक व्यक्ति को एनजी ट्यूब फीडिंग के लिए बोला गया है अगर नर्स उसको आधे से एक घंटे में फीडिंग देती है तो नर्स निम्नलिखित में से कौन सी चीज़ को कम कर सकती है? ठीक है, तो याद रखिएगा बच्चे, मान लीजिए ये इसोफेगस है और ये क्या है आपका स्टमक है। वहाँ पर आपके, अब मुझे बताइए यहाँ पर कौन सा इंस्पेक्टर होता है? इसोफेगस के लास्ट में होता है कार्डियक इंस्पेक्टर। कौन सा होता है? कार्डियक इंस्पेक्टर, जो क्या करता है बच्चे, यहाँ पर जो यहाँ पर जो फीड आ चुका है, यहाँ पर जो फीड आ चुका है उसको वापस जाने से रोकता है, उसको वापस जाने से रोकता है कार्डियक इंस्पेक्टर। ठीक है, लेकिन मेरी बात सुनो, अब यहाँ पर क्या हो चुका है, क्योंकि आपने यहाँ पर एनजी ट्यूब प्लेस किया है, आपने यहाँ पर एनजी ट्यूब प्लेस किया हुआ है इस तरीके से, जिसके रास्ते आप खाना दे रहे हो, तो ये कार्डियक इंस्पेक्टर पूरा क्लोजली, पूरा क्लोज नहीं हो सकता, क्योंकि एनजी ट्यूब लगी हुई है ना, तो ये पूरा क्लोज नहीं हो सकता। अगर आपने इसे लगातार फीडिंग दी, बार बार फीडिंग दी, तो ये जो फीड है ये क्योंकि यहाँ पर क्लोज नहीं है, ये ऊपर को आ सकता है। ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, ऊपर फीड का स्टमक कंटेंट का ऊपर आना, इसोफेगस में आना, यानी इस ट्यूब में आना, उसको हम कहते हैं रीगर्गिटेशन। इसीलिए नर्स क्या कर रही है, उसको लगातार कंटिन्यूअस फीडिंग नहीं दे रही है, हर आधे घंटे से लेकर एक घंटे, हर आधे से एक घंटे में फीडिंग दे रही है, ताकि उसको रीगर्गिटेशन ना हो। रीगर्गिटेशन से बचाने के लिए उसको फीडिंग को हर आधे से एक घंटे में दिया जा रहा है। तो आंसर क्या जाएगा, रीगर्गिटेशन से बचाने के लिए नर्स ऐसा कर रही है कि हर एक घंटे में फीडिंग दे रही है ताकि ऊपर ना आए स्टमक कंटेंट। समझ में आया? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Question number 218, a client with fractured mandible, एक व्यक्ति का मैंडिबल फ्रैक्चर्ड हो चुका है और उसको इमोबिलाइज किया गया है वायर के द्वारा। For which life threatening post operative problem should the nurse monitor. एक व्यक्ति का मैंडिबल बोन है जो कि फ्रैक्चर्ड हो चुका है और अब उसको इमोबिलाइज किया गया है वायर के द्वारा, कौन सी लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन उसे हो सकती है? मेरी बात ध्यान रखना बच्चे, क्योंकि मैंडिबल मोबिलाइज नहीं कर सकता। अगर उस व्यक्ति को वॉमिटिंग हुई, अगर उस व्यक्ति को वॉमिटिंग हुई, उल्टी हुई, तो वॉमिटिंग को बाहर एक्सपेल नहीं कर पाएगा, क्योंकि मैंडिबल क्या है, फ्रैक्चर्ड है। और ऐसी कंडीशन में जब वॉमिटिंग बाहर एक्सपेल्ड नहीं हो पाएगा तो उस कंडीशन में पेशेंट का एस्पिरेशन हो सकता है और एस्पिरेशन से सीधा पेशेंट की क्या हो सकती है, डेथ हो सकती है। इसलिए ध्यान रखना, एक व्यक्ति जिसका मैंडिबल फ्रैक्चर्ड है उसको वॉमिटिंग से प्रिवेंट करेंगे, side line, side line position देंगे ताकि एस्पिरेशन ना हो। और ध्यान रखिए कि पेशेंट को अगर वॉमिटिंग होगा तो एस्पिरेशन का रिस्क काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और बच्चे याद रखिएगा, अगर एस्पिरेशन होता है तो ये डेथ भी करा सकता है, पेशेंट में निमोनिया भी करा सकता है, ठीक है, और पेशेंट में निमोनिया वगैरह या एस्फाइक्सिया वगैरह करा सकता है। तो ध्यान रखिएगा इस बात को, एस्पिरेशन से बचाना होता है, इसीलिए वॉमिटिंग एक खतरनाक चीज़ है, इसका ध्यान रखेंगे। Next question.
Question number 219, a patient who had an incision and drainage of oral abscess. एक व्यक्ति का इंसीजन लगाया गया है और ड्रेनेज कराया गया है ओरल एब्सेस का, अब उसे डिस्चार्ज किया जा रहा है। For which clinical finding if it should occur should the nurse instruct the client to notify the health care provider. ऐसा कौन सा लक्षण देखा जाए कि नर्स को पेशेंट को बताना है कि अगर ये लक्षण देखा जाए तो आपको हमें वापस हॉस्पिटल में आके बताना है। मेरी बात सुनिए, जब भी किसी की कोई भी सर्जरी होती है, जैसे यहाँ पर ओरल एब्सेस किया गया है, जनरली एक हफ्ते तक उसको दर्द फील होगा, लेकिन एक हफ्ते के बाद उसको दर्द फील नहीं होता है। अगर ऐसी कोई कंडीशन लिखी हुई है, जैसे यहाँ पर देखिए pain with swelling after 1 week, एक हफ्ते के बाद भी उसको दर्द हो रहा है और स्वेलिंग हो रही है, तो समझ जाइए उस व्यक्ति में इन्फेक्शन हो चुका है। ठीक है, उस व्यक्ति में क्या हो चुका है, इन्फेक्शन। तो ये चीज़ आपको डॉक्टर को आके बतानी है कि डॉक्टर साहब एक हफ्ता हो चुका है, अभी भी मेरा दर्द नहीं रुक रहा है, अभी भी मुझे स्वेलिंग हो रही है, तो ये दर्शाता है कि उस व्यक्ति को इन्फेक्शन हो चुका है। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Next question number 220, a nurse is obtaining a history and performing physical assessment of client who has cancer of tongue. Cancer of tongue है मरीज को। Which clinical finding should the nurse expect to identify? अगर उसको कैंसर ऑफ टंग है तो कौन से लक्षण मरीज में देखे जा सकते हैं? याद रखना ल्यूकोप्लेकिया एक बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे। ल्यूकोप्लेकिया यानी वाइट प्लेक्स हो जाते हैं, ठीक है, वाइट प्लेक्स हो जाते हैं टंग में। मैं अभी आपको इमेज दिखाने की कोशिश करूंगा ल्यूकोप्लेकिया की। ल्यूकोप्लेकिया यानी कि टंग में वाइट कलर के स्पॉट्स हो जाते हैं। ये एक साइन होता है कि उस व्यक्ति को कैंसर है टंग का, ठीक है। तो ल्यूकोप्लेकिया इंपॉर्टेंट है। ऑल्ट्रेशन इन टेस्ट, उसको टेस्ट में ऑल्ट्रेशन होगा क्योंकि टेस्ट बड भी कहाँ पर होते हैं बच्चे, टंग में। अगर टंग का कैंसर होगा तो टेस्ट में भी ऑल्ट्रेशन होगा। And enlargement of lymph node, याद रखना कभी भी कोई कैंसर होता है तो सबसे पहले लिम्फ नोड क्या करते हैं बच्चे, लिम्फ नोड इनलार्ज करते हैं, ठीक है। तो ये तीन लक्षण देखे जाएंगे, leukoplakia, alteration in taste and enlarge cervical lymph node. ध्यान से इमेज देखिए ल्यूकोप्लेकिया की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों, देखिए किस तरीके से आपको वाइटनेस नज़र आ रही होगी टंग में। ये ल्यूकोप्लेकिया है बच्चे, काफ़ी बार आपसे पूछ सकता है, और ये ओरल कैंसर को दर्शाती है। ये देखिए ल्यूकोप्लेकिया, ठीक है, ओरल कैंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 221, a nurse is collecting health history of a client with diagnosis of cancer of the tongue. एक व्यक्ति को कैंसर ऑफ टंग हो गया है, नर्स उसकी हिस्ट्री ले रही है। Which risk factor commonly associated with cancer of tongue should the nurse assess? इनमें से क्या आदत या क्या हिस्ट्री होगी पेशेंट बताएगा जिसे लंग कैंसर ऑफ टंग हो, हुआ है।
ठीक है, कैंसर ऑफ टंग के लिए निम्नलिखित में से कौन सा रिस्क फैक्टर जिम्मेदार होगा? सीधा सा आंसर है, याद रखना, लार्ज कंजप्शन ऑफ अल्कोहल। ज़्यादा मात्रा में जो अल्कोहल लेता है व्यक्ति, उस व्यक्ति को कैंसर ऑफ टंग होने का खतरा हो जाता है, बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि जो अल्कोहल होता है ना बच्चे, वो म्यूकोजल इरिटेंट होता है। म्यूकोजल इरिटेंट, वो म्यूकोजा को क्या करता है, इरिटेट करता है, जिसकी वजह से कई व्यक्तियों में कैंसर ऑफ टंग देखने को मिलता है। तो सिंपल सा आंसर था, याद रखिएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 222। नेक्स्ट है a client with question number 222, a client with G E R D, gastroesophageal reflux disease है, report having difficulty sleeping at night. उस व्यक्ति को रात को सोने में बहुत दिक्कत हो रही है। What should the nurse instruct the client to do? बच्चे जी ई आर डी आपने सुना होगा, ये इसोफेगस है, ये स्टमक है। कई बार स्टमक कंटेंट क्या होता है, क्योंकि कार्डियक स्फिंक्टर लूज होता है या कोई दूसरा रीज़न भी हो सकता है, या काफ़ी ज़्यादा ओवर ईटिंग पेशेंट कर रहा है, उस वजह से ये स्टमक कंटेंट ऊपर जाता है। और जब ये एसिड ऊपर जाता है तो ये एसिड क्या करता है, इसोफेगस में यहाँ पर क्या करता है बच्चे, अल्सरेशन कॉज करता है, अल्सर फॉर्मेशन करता है, जिसकी वजह से जब भी ये एसिड ऊपर टकराता है तो पेशेंट को बहुत पेन होता है। ठीक है, और इसी को हम कहते हैं G E R D, gastro oesophageal reflux disease. ठीक है, ऐसे व्यक्ति में हमेशा कोशिश करो, तीन चार चीज़ें, अभी आगे क्वेश्चन भी आएगा, लेकिन कोशिश करो कि व्यक्ति को खाना खिलाने के बाद सेमी फाउलर या फाउलर पोजीशन में बैठाया जाए। ठीक है, ऊपर वाले हिस्से को, अपर टॉर्सो को ज़्यादा से ज़्यादा फाउलर पोजीशन में रखा जाए, ताकि जो फूड कंटेंट है वो स्टमक में नीचे की तरफ जाए, ग्रेविटी से ऊपर ना आए। अगर वह व्यक्ति लेट जाएगा तो उस व्यक्ति को ऊपर जो कंटेंट है, स्टमक कंटेंट, वो आ सकता है और जीआरडी के जो लक्षण है वो और ज़्यादा बढ़ सकते हैं। इसीलिए हमेशा उसको फाउलर पोजीशन देंगे। एक और बात ध्यान रखना, इसको थोड़ा-थोड़ा खाना देते हैं और लगातार देते हैं, क्योंकि एक साथ ही आप पूरा स्टमक फिल कर दोगे तो जो स्टमक कंटेंट है वो ऊपर रिफ्लेक्स आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो स्मॉल एंड फ्रीक्वेंट मील दिया जाता है और इसको फाउलर पोजीशन दी जाती है, और इसको खाने के साथ, हमेशा खाने के साथ कभी भी नहीं देंगे पानी, क्योंकि अगर आप खाना खाने के साथ पानी पियोगे तो रिफ्लेक्स आने के, ऊपर आने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे। इसीलिए इसको पानी नहीं देते हैं, स्मॉल एंड फ्रीक्वेंट मील देते हैं और फाउलर पोजीशन देते हैं। जीआरडी से यही क्वेश्चन बनते हैं और स्पाइसी खाना नहीं देंगे। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, elevate the head of the bed on blocks. Head of bed को ब्लॉक्स में एलिवेट करो, जितना आप एलिवेट करोगे ग्रेविटी से जो स्टमक कंटेंट है वो नीचे की तरफ जाएगा और रिफ्लेक्स नहीं आएगा, रिफ्लेक्स नहीं आएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 223। तो क्वेश्चन नंबर 223 बच्चे ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको छोड़ दीजिए। क्वेश्चन नंबर 223 को छोड़ दीजिए। आप आ जाइए क्वेश्चन नंबर 224 में।
क्वेश्चन नंबर 224, कई बारी MOSBY वाले बुक्स में अलग-अलग तौर पे क्वेश्चन पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। A nurse is providing discharge instruction for a client with gastroesophageal reflux disease. GERD व्यक्ति का डिस्चार्ज किया जा रहा है, नर्स उसको क्या-क्या बात बताएगी? What advice should the client do to limit the symptom of GERD? क्या-क्या चीज़ें नर्स पेशेंट को बताएगी जिससे जीआरडी के लक्षणों को कम किया जा सके। सबसे पहली बात, अवॉइड हैवी, क्या-क्या बताएगी याद रखिए, उसको बोलेगी कि आपको हैवी लिफ्टिंग नहीं करनी है वरना रिफ्लेक्स ऊपर की तरफ बढ़ सकता है। आपको frequent eat small and frequent meal, ये मैं आपको समझा चुका हूँ, छोटी-छोटी मील लेनी है, बार-बार लेनी है, एक साथ ही काफ़ी ज़्यादा नहीं खाना है, है ना। और avoid drinking of alcohol, alcohol का कंजप्शन नहीं करना है, ये म्यूकोजल इरिटेंट होती है, इसकी वजह से जीआरडी बढ़ सकता है, ठीक है। अब देखिए बच्चे, इस ऑप्शन में इसने क्या लिखा है, लाई डाउन आफ्टर ईटिंग, गलत है ना। मैंने आपको बोला फाउलर पोजीशन देनी होती है, लाई डाउन के लिए मना करना है उसको कि खाने के सीधा बाद आपको लेटना नहीं है वरना रिफ्लेक्स और ज़्यादा आएगा। Increase fluid with meal, fluid meal के साथ फ्लूइड इंक्रीज करेंगे, गलत है बच्चे। कभी भी जीआरडी में भोजन के साथ पानी का इस्तेमाल ना करें वरना फ्लूइड अगर आप इंक्रीज करोगे तो रिफ्लेक्स बढ़ेगा। वेयर एन एब्डोमिनल बाइंडर और गर्डल, ये भी गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 225। क्वेश्चन नंबर 225 देखिए, a client with gastric ulcer disease, एक व्यक्ति को गैस्ट्रिक अल्सर और क्या, और बच्चे मुझे बताओ गैस्ट्रिक अल्सर सबसे ज़्यादा किसकी वजह से होता है, एच पाइलोरी, ठीक है। एक व्यक्ति है जिसे गैस्ट्रिक अल्सर डिजीज़ है, वो नर्स से पूछती है कि क्यों हेल्थ केयर प्रोवाइडर ने उसको मेट्रोनिडाजोल दिया है, तो नर्स उस व्यक्ति को क्या एक्सप्लेन करेगी कि एंटीबायोटिक क्यों दी गई है। सीधा सा आंसर है बच्चे, नर्स उसको बताएगी कि देख भाई गैस्ट्रिक अल्सर ज़्यादातर हर 3 में से 2 व्यक्तियों को जो गैस्ट्रिक अल्सर होता है उसका कारण होता है एच पाइलोरी, और इसी एच पाइलोरी को ट्रीट करने के लिए हम पेशेंट को क्या देते हैं, एंटीबायोटिक देते हैं। बच्चे इसमें 3 ड्रग्स का हम कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हैं, करते हैं। क्या आप मुझे कमेंट्स में बताएंगे कि वो कौन सी 3 ड्रग्स हैं जिनका हम कॉम्बिनेशन इस्तेमाल करते हैं एच पाइलोरी के लिए, ठीक है, जिसमें एक तो एंटासिड होता है और 2 एंटीबायोटिक होती हैं। तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइएगा, इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर हम आंसर क्या लगाएंगे कि मेट्रोनिडाजोल क्यों दी जा रही है गैस्ट्रिक अल्सर डिजीज़ के लिए, क्योंकि एच पाइलोरी को आपको ट्रीट करना है, और ज़्यादातर जिनको भी गैस्ट्रिक अल्सर है उसका कारण हर 3 में से 2 व्यक्ति में क्या होता है, एच पाइलोरी। इसलिए एच पाइलोरी को ट्रीट करने के लिए उस व्यक्ति को क्या दिया जा रहा है, मेट्रोनिडाजोल। समझ में आया? Next 226, question number 226, a client with GERD should make diet and lifestyle changes. अब तो बच्चे आपको इसका आ चुका होगा ये क्वेश्चन, जीईआरडी है उसको लाइफस्टाइल चेंजेस करना है, तो क्या-क्या वो करेगी, क्या-क्या नर्स उसको बताएगी कि आप अपने लाइफ में चेंजेस लेके आइए लाइफस्टाइल में अगर आपको जीईआरडी है। सीधा आंसर बता देता हूँ बच्चे, कभी भी कैफ़ी, कैफीन या containing product, caffeine contain product जिसमें कैफीन हो, कॉफ़ी वगैरह या कोला वगैरह, ये सारी चीज़ें नहीं ली जाती हैं क्योंकि ये क्या करती हैं, गैस्ट्रिक जो म्यूकोजा है उसको और इरिटेट करती है, ठीक है। इसलिए जीआरडी व्यक्ति को कभी भी वो चीज़ें लेने से मना करेंगे जिसमें कैफीन है। और 3 मील स्पेस मील डेली, यानी कि आपको हालांकि 3 मील ज़्यादा मील भी ले सकते हो, लेकिन स्पेस्ड, स्पेस्ड मील यानी फीडिंग के बीच में, मील लेने के बीच में काफ़ी गैप रखना है, है ना। और फ्रीक्वेंट और स्मॉल मील लेनी है, हमेशा स्मॉल मील लेनी है और फ्रीक्वेंटली लेना है, है ना। गैप रखेंगे तब जाकर रिफ्लेक्स जो हो रहा है वो क्या होगा, कम होगा। अगर आप बार बार फ्रीक्वेंटली ईट करेंगे तो आपका स्टमक फुल रहेगा और रिफ्लेक्स होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो दो इसमें ये दो करेक्ट होते हैं, कैफीन नहीं लेना है और स्पेस्ड मील यानी दो मील के बीच में आपको गैप रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 227 देखते हैं क्या बोल रहा है। A client with oesophageal cancer is receive, एक व्यक्ति को ईसोफेजियल कैंसर है, उसको टीपीएन टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन दिया जा रहा है राइट सब क्लेवियन कैथेटर से। कहाँ डाला गया है बच्चे? राइट सब क्लेवियन कैथेटर में डाला गया है। What should the nurse consider is the primary reason why health care provider order central line. अब ये कह रहा है कि उसको जो टीपीएन दिया जा रहा है ना वो सेंट्रल लाइन के द्वारा ही भी क्यों दिया जा रहा है। याद रखना बच्चे, सेंट्रल लाइन के द्वारा जब आप टीपीएन देते हो तो सेंट्रल लाइन एक क्या है, काफ़ी लार्ज वेन है, काफ़ी लार्ज वेन है, उसमें जो ब्लड है बच्चे वो काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा ब्लड होता है। तो अगर इस रास्ते आप सेंट्रल वेन के रास्ते आप अगर उसको फीडिंग दोगे तो उससे क्या होगा, ये फीडिंग क्या होगी, पूरी तरीके से अच्छी तरीके से डाइल्यूट हो जाएगी। और क्योंकि ये फीडिंग डाइल्यूट हो जाएगी तो उस व्यक्ति की जो वेन है वो इरिटेट नहीं होगी, वो when irritate नहीं होगी। याद रखें हमेशा टीपीएन को, हमेशा टीपीएन को लार्ज वेन में देना है, डाइल्यूट करके देना है। हमेशा टीपीएन को लार्ज वेन में देना है, डाइल्यूट करके देना है ताकि वेन इरिटेट ना हो। आंसर क्या जाएगा, the large amount of blood helps to dilute the concentrated solution. जो टीपीएन कंसंट्रेटेड होता है, काफ़ी ज़्यादा कंसंट्रेटेड होता है टीपीएन को, उसको डाइल्यूट करने में मदद करती है large vein. The large amount of blood, जो यहाँ ज़्यादा ब्लड है वो डाइल्यूट करती है कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन यानी टीपीएन को। ठीक है, आगे बढ़े तो सेंट्रल कैथेटर का इस्तेमाल क्यों दिया जाता है टीपीएन को, ताकि उसको डाइल्यूट किया जा सके, क्योंकि टीपीएन अपने आप में काफ़ी ज़्यादा कंसंट्रेटेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 228 स्टार्ट करने से पहले बच्चे मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ कि जीआरडी के लिए एक सर्जरी करी जाती है बच्चे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
एक सर्जरी करी जाती है जीआरडी के लिए, वो मुझे आप लोग बताइए, जिसमें आप रैप करते हो गैस्ट्रिक फंडस को स्फिंक्टर एरिया के अराउंड। तो काफ़ी बार पूछा जाता है कि जीआरडी के लिए आप कौन सी सर्जरी करते हो सबसे कॉमनली, वो मुझे आप कमेंट्स में बताइएगा, ठीक है। चलते हैं, चलते हैं 228 की तरफ। A client with inflammatory bowel disease receiving TPN, एक व्यक्ति को टीपीएन चल रहा है via an infusion pump, what is the most important for the nurse to do when administrating TPN. TPN देने के दौरान नर्स क्या-क्या ध्यान रखेगी, चार पांच पॉइंट बताऊंगा, वो ध्यान रखना। जब भी किसी व्यक्ति को टीपीएन चलता है ना, उस व्यक्ति को वो टीपीएन का जो बैग है वो 24 घंटे तक अलाउड होता है, यानी कि एक बैग अगर आपने लगाया हुआ है टीपीएन का व्यक्ति को, तो 24 घंटे तक वो उस व्यक्ति को लग सकता है। अब 24 घंटे के बाद मान लीजिए उसमें जितना भी बचा हुआ है उसको अब आगे आप नहीं दोगे, आप डिस्कार्ड कर दोगे। इसी तरीके से हमने पढ़ा था ओआरएस भी आप कब तक दे सकते हो, सिर्फ 24 आवर तक, उसके बाद जितना बच गया आपको वो डिस्कार्ड करना होता है। पहला क्वेश्चन याद रखना, टीपीएन को हमेशा 24 आवर्स तक दीजिए, उसके बाद डिस्कार्ड करिए। ये पॉइंट हमने थ्योरी में पढ़ा था और यही बात यहाँ पर आती है। Change the TPN solution every 24 hour, her 24 our में नया टीपीएन बैग का सोल्यूशन लेना होता है, even if there is solution left in the bag. अगर बैग में सोल्यूशन बचा हुआ है तब भी नया टीपीएन बैग आपको लेना होता है, ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसमें कौन-कौन से क्वेश्चन बन, बनते हैं वो बताता हूँ बच्चे मैं आपको। टीपीएन से जुड़े हुए क्वेश्चन सुन लो। टीपीएन में पहला क्वेश्चन आएगा कि टीपीएन के बाद एज अ नर्स आप किस चीज़ के लिए देखोगे, हाइपरग्लाइसीमिया। ये क्वेश्चन आता है, हाइपरग्लाइसीमिया के लिए देखेंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ग्लूकोज दे रहे हो तो उसको हाइपरग्लाइसीमिया हो सकता है। टीपीएन के बाद आप व्यक्ति का वेट चेक करोगे, टीपीएन के बाद आप व्यक्ति के इलेक्ट्रोलाइट लेवल्स चेक करोगे कि किस इलेक्ट्रोलाइट में कितना चेंजेस आ रखा है। टीपीएन हमेशा सब क्लेवियन वेन में दी जाती है क्योंकि वो लार्ज होती है, डाइल्यूट कर देती है, इसीलिए टीपीएन को हमेशा किस सब क्लेवियन वेन के द्वारा दिया जाता है, है ना, यानी सेंट्रल वेन। आपको सेंट्रल वेन भी लिखा आ सकता है, हमेशा सेंट्रल वेन के रास्ते देना है। अच्छा, टीपीएन के दौरान एक क्वेश्चन आता है, हमेशा पॉजिटिव नाइट्रोजन बैलेंस बना के चलते हैं, हमेशा पॉजिटिव नाइट्रोजन बैलेंस बना के चलना है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ठीक है। और टीपीएन जो आपको ऑर्डर किया गया है वो 24 आवर्स तक रहता है, उसके बाद 24 आवर्स के बाद आपको नया बैग, न्यू बैग हमेशा यूज़ करना है, ओल्ड बैग को, बैग को डिस्कार्ड कर देना है, ठीक है। अगर किसी व्यक्ति को टीपीएन दे रहे हैं तो आपको साथ में सर्कुलेटरी ओवरलोड के लिए भी ध्यान रखना है, कहीं ऐसा ना कि ज़्यादा फ्लूइड आप दे दें, सर्कुलेटरी ओवरलोड भी आपके दिमाग में होना चाहिए। अगर कहीं मरीज को क्रैकल्स वगैरह सुनाई दे रहे हैं, समझ जाओ सर्कुलेटरी ओवरलोड हो चुका है, ठीक है। और वेट चेक करेंगे, ब्लड शुगर लेवल चेक करेंगे और सबसे कॉमन कॉम्प्लिकेशन टीपीएन के बाद जो ज़्यादातर देखने को मिलता है वो इन्फेक्शन होता है। तो इतने सारे क्वेश्चन बनते हैं टीपीएन से, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं 229 की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 229, a client है सस्पेक्टेड पेप्टिक अल्सर। एक व्यक्ति को सस्पेक्टेड पेप्टिक अल्सर है कि हो भी सकते हैं, यानी डिओडिनम में। कहाँ पर है बच्चे उसे पेप्टिक अल्सर? डिओडिनम में। What should the nurse expect the client to report when describing the pain associated with this disease? अगर उसको डिओडिनम में पेप्टिक अल्सर है तो क्या होगा बच्चे, ध्यान रखना। अगर उसको डिओडिनम में पेप्टिक अल्सर है तो जैसे ही वो खाना खाएगा ना, जैसे ही वो खाना खाएगा उसका पेन ठीक हो जाएगा, उसका पेन ठीक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जैसे ही खाना अंदर जाएगा एच सी एल अब, यानी जो खाना आपने खाया है, जो फूड खाया है, वो किसको न्यूट्रलाइज करेगा? एच सी एल को। तो जब एच सी एल न्यूट्रलाइज होगा खाने की वजह से, तो जहाँ पर अल्सर बना है वहाँ पर एच सी एल अब कम एक्ट करेगा, जिसकी वजह से उसको पेन क्या होगा, कम होगा। तो याद रखना, खाना खाते ही पेन का कम होना क्या बताता है? डिओडिनम में पेप्टिक अल्सर है। A gnawing sensation relieved by food, खाना खाने के साथ पेन का ठीक होना डिओडिनम अल्सर, डिओडिनल अल्सर को बताता है। समझ में आया? ध्यान रखिएगा ये कॉन्सेप्ट। चलिए बढ़ते हैं 230, क्वेश्चन नंबर 230 छोड़ दीजिए, ये ऐसा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बढ़िए 231 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 231 हम देखेंगे। A client is scheduled for pyloroplasty and vagotomy. एक व्यक्ति में पाइलोरोप्लास्टी और वैगोटोमी किया जा रहा है because of stricture caused by ulcers. उस व्यक्ति को अल्सर्स हैं जिस वजह से उसमें पाइलोरोप्लास्टी या वैगोटोमी किया जा रहा है। वैगोटोमी बच्चे इस तरीके से अगर आपका स्टमक है तो काफ वेगस नर्व याद है ना आपको बच्चे, वेगस नर्व ऐसे सप्लाई करती है स्टमक को। तो हम क्या करते हैं वैगोटोमी में, हम वेगस नर्व की वो कुछ ब्रांचेस जो आपके स्टमक को सप्लाई कर रही है उनको कट कर देते हैं बच्चे। और इनको क्यों कट किया जाता है? क्योंकि बच्चे यही क्या करते हैं, एच सी एल के सीक्रेशन को बढ़ाते हैं स्टमक में। तो अगर हम इनको कट कर देंगे यहाँ से, अगर हम इनको कट कर देंगे यहाँ से, तो एच सी एल का सीक्रेशन जो ज़्यादा हो रहा है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और यही तो हम चाहते हैं कि पेप्टिक अल्सर जिस व्यक्ति को हो उसमें एच सी एल कम सीक्रेट हो, यही हम चाहते हैं। इसीलिए पेप्टिक अल्सर वाले व्यक्ति में क्या किया जाता है, वैगोटमी किया जाता है। तो एक पूछ रहा है कि एक व्यक्ति में वैगोटमी किया जा रहा है जिसको अल्सर्स है, है ना, तो नर्स उस व्यक्ति को क्या बताएगी कि वैगोटमी क्यों की जा रही है उस पेशेंट की। तो क्यों की जा रही है मैंने आपको बताया, इसीलिए उसको वेगस नर्व को हटा रहे हैं ताकि एच सी एल का सिक्रीशन क्या हो, कम हो, क्योंकि वेगस नर्व एच सी एल के सिक्रीशन को बढ़ाती है जब भी स्टिमुलेट होती है। तो decrease secretion in the stomach, जब आप वेगस नर्व को सर्जिकली रिमूव कर देंगे, कट कर देंगे, तो एच सी एल का सिक्रीशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, जिसकी वजह से पेप्टिक अल्सर वाले व्यक्ति को राहत मिलेगी। समझ जाइएगा, ठीक है। इसीलिए वैगोटमी, मैं आपको इमेज दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये नर्व सप्लाई कर रही है ना, स्टमक को, तो इनको कट कर दिया जाता है सर्जिकली, इसे वैगोटमी कहते हैं, पेप्टिक अल्सर में यूज़ किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 232। बच्चे क्या कह रहा है, आफ्टर सब टोटल गैस्ट्रेक्टमी, एक पेशेंट है उसका सब टोटल गैस्ट्रेक्टमी किया गया है for cancer of the stomach, यानी कि बच्चे स्टमक का कुछ पार्ट रिमूव कर देते हैं और कुछ पार्ट रिमूव करने के बाद उसको सीधा किसके साथ जोड़ देते हैं, ड्यूओडिनम के साथ। तो आधा पार्ट रिमूव कर दिया गया है स्टमक का और उसको सीधा ड्यूओडिनम के साथ जोड़ दिया गया है, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन के साथ। अब सुनिए, a client develop dumping syndrome. तो बच्चे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन नॉर्सेट में डंपिंग सिंड्रोम से बनेंगे जीआई में, याद रखिए क्या होता है समझाता हूँ। अ क्लाइंट जिसका सब टोटल गैस्ट्रेक्टमी किया गया है, यानी पार्शियल स्टमक को रिमूव कर दिया गया है और अब डायरेक्टली उसको किसके साथ जोड़ दिया गया है, ड्यूओडिनम वगैरह के साथ, ठीक है। उस व्यक्ति को क्या हो रहा है, डंपिंग सिंड्रोम हो रहा है। What does it mean when health care said that I am experiencing dumping syndrome, what information should the nurse include in the response to the question. ये कह रहा है डंपिंग सिंड्रोम होता क्या है, ये हमें समझाना है। तो ब-, बच्चे ध्यान से सुनो, ये था हमारा स्टमक, इसको हमने पार्शियली कट कर दिया है और पार्शियली कट करने के बाद हमने अब क्या किया, अगर व्यक्ति, अगर व्यक्ति अब मील लेता है और वो भी काफ़ी कंसनट्रेटेड मील है, जो भी व्यक्ति खा रहा है वो काफ़ी कंसनट्रेटेड है, क्योंकि स्टमक तो कट कर दिया गया है तो ये मील डायरेक्टली डंप हो जाता है, डायरेक्टली डंप हो जाता है इंटेस्टाइन में। डायरेक्टली ये कहाँ डंप हो रहा है, इंटेस्टाइन में ये मील पहुँच जा रही है। जब इंटेस्टाइन में ये मील पहुँचती है, एकदम रैपिड एम्प्टिंग हो रहा है, देखिए मील आते ही स्टमक में रुका नहीं, डायरेक्टली डंप हो गया इंटेस्टाइन में। उस कंडीशन में क्या होता है, जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं उनमें से जो उनके अंदर ब्लड बह रहा है ना बच्चे, वो ब्लड क्या करता है, इस फूड को डाइल्यूट करने के लिए यहाँ आ जाता है। यानी कि फ्लूइड कहाँ से कहाँ की तरफ मूव कर रहा है, ब्लड वेसल से लेके कहाँ जा रहा है, इंटेस्टाइन के अंदर। अब यहाँ पर जब खूब सारा फ्लूइड हो जाएगा, जब यहाँ पर ये जो फ्लूइड मूव करके यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फ्लूइड हो जाएगा, जिसकी वजह से पेशेंट का जो स्टमक होगा वो आपको ब्लोटेड नज़र आएगा, इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा ब्लोटेड नज़र आएगा, क्योंकि सारा का सारा फ्लूइड कहाँ जा रहा है, ब्लड वेसल से स्टमक के अंदर, क्योंकि यहाँ कंसंट्रेशन ज़्यादा है इसको डाइल्यूट करने के लिए। तो ऐसे में व्यक्ति को काफ़ी डंपिंग सिंड्रोम के लक्षण देखे जाते हैं, जैसे कि व्यक्ति को नोजिया होगा, वॉमिटिंग होगी, अचानक से ब्लोटिंग फील होगी व्यक्ति को। और एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक और इंपॉर्टेंट साइन एंड सिम्टम, व्यक्ति को डायफोरोसिस होगा, व्यक्ति को काफ़ी ज़्यादा स्वेटिंग होगी, नोजिया होगा, वॉमिटिंग होगा, ब्लोटिंग फील होगा खाने के एकदम से बाद, जिसका गैस्ट्रेक्टमी किया गया है। इसी, इसी को कहते हैं डंपिंग सिंड्रोम। याद रखिएगा आज के बाद, डंपिंग सिंड्रोम किस व्यक्ति को होता है, जिसका स्टमक आधा काट दिया गया है, गैस्ट्रेक्टमी के बाद होता है। और क्या होता है, जब फूड रैपिडली एकदम से डंप कर जाता है इंटेस्टाइन में, जिसकी वजह से वहाँ पर फ्लूइड एक्युमुलेट होता है उसको डाइल्यूट करने के लिए, और उसकी वजह से व्यक्ति में लक्षण देखने को मिलते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा बताइए, क्यों ये डंपिंग सिंड्रोम हो रहा है? Rapid passage of concentrated fluid into the small intestine. Small intestine में रैपिडली फ्लूइड क्या कर रहा है, कंसंट्रेटेड फ्लूइड की तरफ मूव कर रहा है। जो पैसेज है फूड का वो रैपिडली हुआ है, जिसकी वजह से rapid passage of concentrated fluid in the small intestine, जिसकी वजह से हमें क्या देखने को मिला है, डंपिंग सिंड्रोम। तो आंसर क्या जाएगा, डी। ठीक है, तो ये देख लीजिए बच्चे, यहाँ पर स्टमक को रिमूव किया गया है। ठीक है, तो एकदम से फूड नीचे आ जाएगा इंटेस्टाइन में, जिसकी वजह से fast heart rate, heart rate का बढ़ जाना, स्वेटिंग, नोजिया, डायरिया, वोमिटिंग सब होगा। अब वो आपसे नॉर्थ साइड में क्वेश्चन क्वेश्चन पूछेगा, एक पेशेंट की गैस्ट्रेक्टमी की गई थी, उसमें अचानक से हार्ट रेट बढ़ गया, स्वेटिंग होने लग गया, नोजिया, डायरिया, वोमिटिंग होने लग गया, अब बताओ पेशेंट को क्या हो रहा है? आंसर जाएगा डंपिंग सिंड्रोम। ठीक है, ये लक्षण ध्यान रखना, वो लक्षण देगा और आपसे क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन।